हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आप हैं Quoraflix पर और हम आज आपके लिए लेकर आए हैं kargil vijay diwas पर परमवीर चक्र विजेता ऐसे सूरवीरों की कहानी जिन्होंने विषम परिस्थिति में भी लड़ते हुए दुश्मनों के दांत खट्टे कर दिए थे और अंत में विजयश्री प्राप्त की थी। इसी सीरीज के तीसरे भाग में जानिए कैप्टन विक्रम बत्रा के बारे में। कारगिल में भारी बर्फबारी के चलते भारत और पाकिस्तान की सेनाओं ने आपसी सहमति से हर साल कुछ महीनों के लिए नीचे उतरने का फैसला किया था, जिसके बाद ये प्रोसेस लगातार चल भी रहा था। उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल की ऊंची चोटियों से भारतीय सेना नीचे उतर गई, लेकिन इस दौरान पाकिस्तान की सेना ने प्रमुख चोटियों पर अपना कब्जा कर लिया, जिसका भारत को कोई भी अंदाजा नहीं था। तीन मई उन्नीस सौ निन्यानवे को भारतीय सेना को कारगिल में घुसपैठियों के होने का पता चला। इस जानकारी के बाद वो होने वाला था जिसका तब शायद ही किसी को अंदाजा रहा हो। भारतीय सेना को जानकारी मिलते ही सेना को लगा कि ये कुछ घुसपैठिए हैं, क्योंकि कई बार उस इलाके में ऐसी घुसपैठ होती रहती थी। पांच मई को सेना ने अपनी एक टुकड़ी को ऊपर भेजने का आदेश दिया, जिसे लीड कर रहे थे कैप्टन सौरभ कालिया। अब सूचना मिलने के बाद भारत सरकार ने मान लिया कि कारगिल में बहुत बड़ी घुसपैठ हो चुकी है। अब जवाब देने की बारी थी। कारगिल के हीरो सौरभ कालिया के बाद भारतीय सेना के दूसरे बहादुर कैप्टन विक्रम बत्रा की टीम को जवाबी कार्रवाई के लिए चुना गया। विक्रम बत्रा तेरह जम्मू एंड कश्मीर राइफल्स के रेजिमेंट में थे। कैप्टन विक्रम बत्रा और उनकी टीम को द्रास सेक्टर की सबसे अहम चोटी point five one four zero को कैप्चर करने का टास्क दिया गया। अब विक्रम बत्रा की टीम को चोटी पर चढ़ाई से पहले ब्रीफिंग दी गई, जिसमें उन्हें बताया गया कि क्रॉलिंग करते हुए माने रेंगते हुए आप लोगों को ऊपर तक पहुंचना है और ये काम सिर्फ रात को ही करना है, क्योंकि अगर ऊपर से पाकिस्तानी सेना की नजर पड़ी तो वो हमला कर देंगे। इसी ब्रीफिंग के दौरान जब पूछा गया कि चोटी को कैप्चर करने के बाद आपका क्या कोड इस्तेमाल करेंगे, तो कैप्टन विक्रम बत्रा ने पेप्सी की टैगलाइन ये दिल मांगे मोर कहा। उन्होंने कहा कि जीतने के बाद वो यही कोड इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद बीस जून की रात को घने अंधेरे में यह ऑपरेशन शुरू हो गया। पाकिस्तानी सेना एम एम जी से लगातार नीचे की तरफ गोलियों की बारिश कर रही थी। इन गोलियों से बचते हुए कैप्टन बत्रा की टीम ऊपर तक पहुंच गई और बंकर में छुपकर हमला कर रहे पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराते हुए point five one four zero को फिर से कैप्चर कर लिया। तोलोलिंग चोटी पर भारत की ये काफी अहम और कारगिल में पहली जीत थी। इसके बाद विक्रम बत्रा की टीम को मुस्कोह वैली में point four eight seven five को कैप्चर करने के लिए ऑर्डर मिले, जिसमें एक बार फिर उन्होंने साबित किया कि वो इस मिट्टी के लिए अपनी जान पर खेल सकते हैं। फोन पर अधिकारियों की बात हुई कि विक्रम बत्रा कंपनी को लीड करते हुए ऊपर जा रहे हैं, तभी पाकिस्तानी सैनिकों ने इस फोन को कॉल को इंटरसेप्ट कर लिया, जिसके बाद उन्होंने आगे मैसेज पहुंचाते हुए विक्रम बत्रा को शेरशाह कोड नाम से बुलाया और पाकिस्तान के जवानों को आगाह किया कि शेरशाह आ रहा है, सावधान हो जाओ।
इसके बाद कैप्टन विक्रम बत्रा अपनी कंपनी के पच्चीस जवानों के साथ point four eight seven five की तरफ बढ़े। ऊपर जाते ही हैवी फायर शुरू हो गया। दोनों तरफ से जमकर फायरिंग होती रही। कैप्टन बत्रा और उनकी टीम ने इस चोटी पर मौजूद सभी पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया, लेकिन पाकिस्तान की एक एम एम जी अब भी लगातार फायर कर रही थी। तभी उनके एक जवान को गोली लग गई, जिसे बचाकर वापस लाते हुए एक गोली उनके सीने में लगी और वो वीरगति को प्राप्त हो गए। इस बहादुरी के लिए उन्हें बाद में सेना के सर्वोच्च गैलेंट्री अवार्ड परमवीर चक्र से नवाजा गया था। वीरता और बलिदान की यह फेहरिस्त यहीं खत्म नहीं होती। भारतीय सेना के विभिन्न रैंकों के लगभग तीस हजार अधिकारी व जवानों ने ऑपरेशन विजय में भाग लिया। युद्ध के पश्चात पाकिस्तान ने इस युद्ध के लिए कश्मीरी आतंकवादियों को जिम्मेदार ठहराया था, जबकि यह बात किसी से छिपी नहीं थी कि पाकिस्तान इस पूरी लड़ाई में लिप्त था। बाद में नवाज शरीफ और शीर्ष सैन्य अधिकारियों ने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से पाक सेना की भूमिका को स्वीकार किया था। यह युद्ध हाल की ऊंचाई पर लड़े जाने वाले विश्व के प्रमुख युद्धों में से एक है। सबसे बड़ी बात यह रही कि दोनों ही देश परमाणु हथियारों से संपन्न हैं, पर कोई भी युद्ध हथियारों के बल पर नहीं लड़ा जाता। युद्ध लड़े जाते हैं साहस, बलिदान, राष्ट्र प्रेम व कर्तव्य की भावना से, और हमारे भारत में इन जज्बों से भरे युवाओं की कोई कमी नहीं। मातृभूमि पर सर्वस्व निछावर करने वाले अमर बलिदानी भले ही अब हमारे बीच नहीं हैं, मगर इनकी यादें हमारे दिलों में हमेशा हमेशा के लिए बसी रहेंगी। शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पे मिटने वालों का यही बाकी निशान होगा। तो दोस्तों, कैसी लगी ये कहानी? उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। अगर चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाकर ऑल कर दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep searching for knowledge and try to be a kind person.